हेलो एवरीवन, मैं हूं krutikamli। कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। Welcome to the dream stitching. आज की इस वीडियो में हम प्रिंसेस कट ब्लाउज की स्टिचिंग करना सीखेंगे। कटिंग हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर ली है। I hope आप सबने उसे देख लिया होगा। जिस जिसने अभी तक कटिंग की वीडियो नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, वहां से जाके आप कटिंग वीडियो देख लेना। और आज हम इसी ब्लाउज की स्टिचिंग करना सीखेंगे। तो चलो अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखो, सबसे पहले हम मेन फैब्रिक में प्रिंसेस कट को ज्वाइंट करेंगे। ये दोनों साइड का हमारा प्रिंसेस कट है, तो इसको हम इसके ऊपर उल्टा रख लेना है। फिर यहाँ से हम स्टिच लगाना स्टार्ट करेंगे। आप यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो, वो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। ये यहाँ पे लगेगा इस साइड पे, और ये वाला जो रहेगा प्रिंसेस कट वो हमारा यहाँ पे लगेगा। तो हम इसको यहाँ से स्टिच लगा लेंगे, यहाँ से पूरा यहाँ तक। देखो, इसको हम यहाँ से इस तरीके से रखेंगे। यहाँ पे हमारा फैब्रिक एकदम कट टू कट आना चाहिए। फिर यहाँ से हाफ इंच की गैप पे हम स्टिच लगाते जाएंगे। यहाँ पे हमें डबल सिलाई लगानी है। जो भी हमने यहाँ पे सिलाई लगाई है ना, उसी के ऊपर हमें दूसरी सिलाई लगानी है। ये देखो, यहाँ पे हमने डबल सिलाई लगा के कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको इस तरीके से सीधा करेंगे। तो देखो, यहाँ पे हमारा प्रिंसेस कट एकदम परफेक्ट जॉइंट हो गया है। देखो, शेप भी कितना मस्त आया है। इस तरीके से हमें प्रिंसेस कट को जॉइंट कर लेना है। यहाँ पे हमारा प्रिंसेस कट जॉइंट हो गया। अब हम यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। तो देखो, यहाँ पे हमने दोनों प्रिंसेस कट को इस तरीके से अच्छे से जॉइंट लगा के कंप्लीट हो गया है। जैसे भी हमने यहाँ पे प्रिंसेस कट को जॉइंट लगाया है ना, सेम तरीके से हमें लाइनिंग के फैब्रिक में भी लगा लेना है। तो इसको हम प्रेस लगाएंगे। प्रेस कैसे लगाना है वो तो आपको अब समझ में आए।
अब हमें नेक पे स्टिच लगानी है, तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा फ्रंट का पार्ट है उसको सीधा रख लेंगे, मेन फैब्रिक को सीधा रखेंगे, उसके ऊपर हमें लाइनिंग के फैब्रिक को उल्टा रख लेना है। अब आपको ना इस तरीके का नेक रहता है ना, तब ऐसे आपको यहाँ पे कैनवास पे ड्राइंग बना लेनी है, फिर हम इसी के ऊपर सिलाई लगा सकेंगे। तो देखो अब हम यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। इस तरीके से जब हम सिलाई लगाते हैं ना, तब हमें नेक का जो शेप रहता है ना वो एकदम एग्जैक्ट जैसा हमें चाहिए वैसा ही मिलता है। इसके लिए आपको मैं बोल रही हूँ कि ऐसे ड्राइंग बना लेनी है। अब जहाँ पे भी हमने शेप दिया है उसके ऊपर हम सिलाई लगाते जाएंगे। यहाँ पे हमने सिलाई लगा के हो गया है। अब हम इसमें कट्स लगाएंगे, तो सेंटर पे हम एक कट्स लगा लेंगे, इस साइड पे हम एक कट्स लगा लेंगे और यहाँ पे हम एक कट्स लगा लेंगे। ये तीन कट्स हमारी कंपलसरी रहेगी। फिर यहाँ पे हम ऐसे दूर दूर से कट्स लगाएंगे। कट्स लगा के हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे धार स्टिच लगाएंगे, तो ये जो हाँ सारा फैब्रिक है उसको हम लाइनिंग के साइड जाने देंगे इस तरीके से। फिर जहाँ तक पॉसिबल रहेगा वहाँ तक हम धार स्टिच लगा लेंगे।
यहाँ पे हमने धार स्टिच लगा के हो गया है। अब हम इसको इस तरीके से पीछे की साइड कर लेंगे, फिर यहाँ पे हम पॉइंट की सिलाई लगा लेंगे। धार स्टिच लगा के कंप्लीट हो जाएगा। अब हम इसको ऐसे पीछे की साइड कर लेंगे इस तरीके से। ऐसे करने के बाद यहाँ पे स्टिच लगाते टाइम आपको क्या ध्यान रखना है कि ये जो हमारा लाइनिंग का फैब्रिक है वो हमारा मेन फैब्रिक से एक लाइन जितना बाहर रहना चाहिए, वो क्यों बाहर रहना है वो हम सिलाई लगाएंगे, फिर मैं आपको समझाती हूँ। तो यहाँ से हम स्टिच लगाना स्टार्ट करेंगे।
ये हमने डबल सिलाई लगा के कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हमें ऐसे दूर दूर से कट्स लगा लेनी है। कट्स लगा के कंप्लीट हो गया। अब हम धार स्टिच लगाएंगे। धार स्टिच लगा के कंप्लीट हो जाएगा। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। आपको कप्स लगाना रहेगा तो इसके अंदर आप यहाँ पे कप्स लगा लेना। कप्स कैसे लगाना है वो तो हमने बहुत बार सीख लिया है। डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक भी दे दूंगी। पहले जो हमने बनाई है ब्लाउज़ उसमें हमने कप्स ऐड किया है, इसमें हमें कप्स नहीं लगाना है। इसको हमने सीधा करके हो जाएगा। अब हमें सिलाई कहाँ से लगानी है, तो ये जो हमारा ओपन फैब्रिक है ना, तो सबसे पहले हम यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच लगा लेंगे, फिर यहाँ से ऐसे स्टिच लगा लेंगे। ओके, यहाँ तक यहीं से सिलाई लगाना स्टार्ट करना है, यहाँ तक दोनों साइड पे सेम करना है। यहाँ पे सिलाई लगा के हो गया, सेम हम यहाँ पे भी सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे भी और यहाँ पे भी हमने दोनों साइड पे स्टिच लगा के कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको पहले प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद हम यहाँ पे भी स्टिच लगा लेंगे। अगर आपको नीचे की साइड पे स्टिच नहीं लगानी है तो उसको आप स्किप कर सकते हो। तो पहले हम इसमें प्रेस लगा लेंगे। अब हम बैक पार्ट स्टिच करेंगे। तो जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको मैंने सीधा रख लिया है, उसके ऊपर लाइनिंग के फैब्रिक को उल्टा रख लेना है। यहाँ से भी मैंने पेन से मार्क कर लिया है, तो इसी के ऊपर हम स्टिच लगाते जाएंगे। नेक पे हमें डबल सिलाई लगानी है।
स्टिच लगा के कंप्लीट हो गया है। अब हम इसमें भी कट्स लगा लेंगे। अब हम यहाँ से धार स्टिच लगाएंगे। धार स्टिच लगा के कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको इस तरीके से उल्टा कर लेंगे। अब हम यहाँ से पॉइंट की सिलाई लगाएंगे।
तो नेक हमारा इस तरीके का रेडी हो गया है। अब हम इसको ऐसे उल्टा कर लेंगे। उल्टा करने के बाद अस्तर को हमें एक लाइन जितना बाहर की साइड रखना है, फिर यहाँ पे हम हाफ इंच के गैप पे स्टिच लगा लेंगे। यहाँ पे हमने स्टिच लगा के कंप्लीट हो गया है। अब हमने इसमें कट्स भी ऐड लगा ली हैं। फिर यहाँ पे हम धार स्टिच लगाएंगे तो ये फैब्रिक को हम अस्तर की साइड जाने देंगे। फिर यहाँ से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। धार स्टिच लगा के कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसको हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद हमें यहाँ से सिलाई लगानी है, बट हमें यहाँ से सिलाई नहीं लगानी है, यहीं से नहीं स्टार्ट करनी है। सिलाई लगाना हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, बट हमें इसको इसके बराबर इस तरीके से परफेक्ट आ रहा है कि नहीं वो चेक कर लेंगे। तो यहाँ से हम स्टिच लगाएंगे, क्योंकि ये ओपन हमने क्यों रखा, क्योंकि हमें शोल्डर जॉइंट करने के लिए भी चाहिए होगा ना, इसके लिए।
तो देखो हमारा बैक पार्ट इस तरीके से पूरा कंप्लीट हो गया है। हमने सिर्फ यहाँ पे ओपन रखा है। जिस तरीके से हमने ये वाला पार्ट रेडी किया ना, सेम तरीके से हमें दूसरा पार्ट भी रेडी कर लेना है इधर की साइड का। ओके, यहाँ पे हमने दोनों पार्ट को स्टिच करके कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पे हुक आई की पट्टी लगाएंगे। तो ये इस साइड हम राइट साइड पे हम हुक लगाएंगे, लेफ्ट साइड से हम आई बनाएंगे। आई बनाने की जो पट्टी रहती है वो हमने यहाँ से तीन इंच ली है और जो हुक लगाने की पट्टी रहती है वो हमने यहाँ से वन पॉइंट फाइव इंच ली है। और इसकी हम लेंथ कैसे लेंगे तो देखो यहाँ पे इतना है ना, तो दोनों साइड से हमें हाफ हाफ इंच ज़्यादा लेना है। यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा हो गया है बट कोई नहीं, वो तो हम कट कर सकते हैं बाद में। अब सबसे पहले हम देख लेंगे कि हुक लगाने की पट्टी को हम कैसे लगाएंगे। तो हुक लगाने की जो पट्टी होती है उसको हम सीधा रखेंगे इस फैब्रिक को, उसके ऊपर हम इसको इस तरीके से रखेंगे, फिर हाफ इंच की गैप पे स्टिच लगा लेंगे। अब देखो यहाँ पे बहुत ज़्यादा फैब्रिक है तो उसको मैं कट कर देती हूँ और हाफ इंच जितना ही रखूँगी। अब इसको हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, फिर वापस से हम यहाँ से फोल्ड करेंगे और एक साइड हम यहाँ से भी फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे। और यहाँ पे डेढ़ इंच का हमने रखा है, वो भी बहुत ज़्यादा हो गया है तो हम इसको इतना कट कर लेंगे। अगर आप चाहो तो वन इंच का भी रख सकते हो, डेढ़ इंच का रहेगा तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस, इस तरीके से हमने इसको रख लिया। अब यहाँ तक इसको फोल्ड कर लेंगे ऐसे, फिर ऐसे पूरा अंदर इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे तो बैक, बैक साइड से ये ऐसे हो जाएगा। अब हम यहाँ पे स्टिच लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने हुक लगाने की पट्टी स्टिच हो गई। अब हम आई बनाने की पट्टी लगाएंगे। आई बनाने की पट्टी को हमें रॉन्ग साइड से लगाना पड़ता है। ऐसे बैक साइड से हम इसको इस तरीके से रखेंगे, हाफ इंच के गैप पे हम स्टिच लगा लेंगे।
अब हम इसको ऐसे करेंगे। फिर ये जो हमारा फैब्रिक है उसको हम पीछे की साइड से इस तरीके से रखेंगे। फिर इसको हम यहाँ पे ऐसे फोल्ड कर लेंगे इसके बराबर। फिर यहाँ से हम स्ट्रेट में स्टिच लगा लेंगे। कहा गया? हाँ, एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट कर लेंगे। सेम हम यहाँ पे भी स्टिच लगा लेंगे। यहाँ से भी एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। फिर यहाँ से हम इसको सीधा कर लेंगे ऐसे। अब हम इसको पैक कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी हुक आएगी, इसको हम लगाएंगे ना तो ऐसे खींचेगा तो यहाँ पे हमारी स्किन नहीं दिखेगी, इसके लिए हमने इतना ज़्यादा रखा है। अब इसके ऊपर हमारा ये पार्ट आएगा इस तरीके से। तो देखो ये हो गया एकदम फिनिशिंग के साथ। अब हम शोल्डर जॉइंट करेंगे तो बैक पार्ट को हम इस तरीके से ही रखेंगे। बैक पार्ट को मैंने सीधा रखा है। यहाँ पे हमने जो पॉइंट की सिलाई लगाई थी ना उसको मैंने इतना ओपन कर लिया है ताकि हम इसको ऐसे करेंगे ना तो हमें यहाँ पे सिलाई लग जाएगी ना, तो इसके लिए हम इसको ऐसे रखना पड़ेगा। इस तरीके से हम इसको ओपन कर लेंगे। ये हम ओपन करेंगे। फिर यहाँ पे हमारा मेन और जो हमारा लाइनिंग का फैब्रिक है वो दोनों जहाँ पे ज्वाइंट होता है ना वहाँ पे हमें ये जो हमारा फ्रंट का पार्ट है उसको हम इस तरीके से रख लेंगे इसके ऊपर ऐसे ऐसे रखेंगे। फिर यहाँ पे हम हाफ इंच के गैप पे स्टिच लगा लेंगे। इसको अच्छे से रख लेना है ऐसे। फिर हम यहाँ पे स्टिच लगा लेंगे। अब हमारा जो ये लाइनिंग का फैब्रिक है उसको हम इसके ऊपर इस तरीके से रख लेंगे ऐसे। फिर वापस से जहाँ पे हमने सिलाई लगाई है ना उसी के ऊपर हमें दूसरी सिलाई लगा लेनी है।
अब हम इसको ऐसे सीधा कर लेंगे तो देखो हमारा शोल्डर एकदम फिनिशिंग के साथ जॉइंट हो जाएगा। बैक साइड से ये ऐसा रहेगा और फ्रंट साइड से ये ऐसा रहेगा। अब यहाँ पे हमने जो पॉइंट की सिलाई ओपन की उसको भी हम स्टिच कर लेंगे। फिर यहाँ पे ये फैब्रिक को हमने स्टिच नहीं किया है था तो उसको भी हम यहाँ तक स्टिच कर लेंगे। सेम तरीके से हम यहाँ पे भी शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। दोनों शोल्डर हमारा जॉइंट हो गया। अब हम स्लीव्स रेडी करेंगे। तो स्लीव्स की मोरी ये साइड है तो इसको हम एक बार फोल्ड करेंगे, फिर वापस से फोल्ड करेंगे। इस ऐसे हमें दो बार इसको फोल्ड कर लेना है। ये हमने फोल्ड करके कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ से वन इंच या या वन पॉइंट टू इंच का गैप रख के स्टिच लगाएंगे। यहाँ तक हम स्टिच लगाएंगे, फिर यहाँ पे हम प्लेट्स लगाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने इतने में प्लेट्स लगा ली। अब हमें इसको चेक करेंगे कि हमारी मोरी के हिसाब से ये परफेक्ट आ रहा है कि नहीं। तो चेक किस तरीके से करेंगे, तो ऐसे हम फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद इसको हम अच्छे से रख लेंगे ऐसे। फिर हमारी मोरी कितने इंच की थी, अब मोरी हमारी कितने इंच की थी, तो थर्टीन पॉइंट फाइव इंच की थी ना, उसका हम हाफ करेंगे तो कितना आएगा, थर्टीन पॉइंट फाइव इंच हमारा यहाँ पे आएगा। इसको हम इस तरीके से हाफ करेंगे। हाफ करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव inch. तो उसमें से हमें डेढ़ इंच सिलाई का ऐड करना रहेगा, तो सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव inch पे हम एक मार्क कर लेंगे। Six point seventy five inch, seven point seventy five inch, डेढ़ इंच मतलब और उसमें हम डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो हमारा कितना आएगा, 8.2 इंच आएगा ना। तो देखो यहाँ पे हमारा इतना फैब्रिक बच रहा है तो वो तो हमारा यहाँ पे ही आएगा, बट एक्स्ट्रा हमारा कितना बच रहा है, डेढ़ इंच इतना बच रहा है ना। तो हम क्या करेंगे, हमें यहाँ पे प्लेट्स दोनों साइड से और ऐड कर लेनी है। तो यहाँ पे हम देख लेंगे कि प्लेट्स तो हमारी दोनों इक्वल आई है, बट हम यहाँ पे एक दो प्लेट्स लगा लेंगे और यहाँ पे एक दो प्लेट्स लगा लेंगे, ताकि हमारा जो डेढ़ इंच एक्स्ट्रा आया है ना वो हमारा एडजस्ट हो जाए। इसी तरीके से आपको करना है। अब हम इसको फिर से चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा 8.2 इंच आना चाहिए, तो और थोड़ा फैब्रिक बचा है तो इसको हम वापस से और थोड़ी सी प्लेट्स दोनों साइड से लगा लेंगे, यहाँ पे थोड़ी सी और यहाँ पे थोड़ी सी, इस तरीके से। तो यहाँ पे हमने एक्स्ट्रा प्लेट्स लगा लिया, अब ये बराबर हो गया। अब हम यहाँ पे प्लेट्स लगाएंगे, यहाँ ये जो हमने कट्स लगाई है यहाँ से लेके यहाँ तक। अब हम इसको ब्लाउज में स्टिच करेंगे। तो ये जो हमने बैक पार्ट बैक साइड पे लिखा था ना, उसी से हम यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। हाफ इंच के गैप पे हम स्टिच लगा लेंगे। अब यहाँ पे आपको ये लगाने से पहले ना आपको चेक कर लेना है कि यहाँ पे जो हमने लगाया है ना वो चून हमने कितने इंच पे लगाए हैं, तो यहाँ तक हमने ये वाली चून लगाई है, तो हमारी यहाँ पे भी यहाँ तक ही आनी चाहिए। तो यहाँ तक हमारा हो गया। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा प्लेट्स लगा लेंगे।
અરે દીદી ક્યાં ઘરેથી આ દોઢિયો રવિવાર બધું જોવું એમ. ચલે રવિવાર તો રજા છે તારી. જાયરી કરી આવું કુંવારી. ગુંજન બાજુ જ છે બધું નહીં મળે.
ગુંજન બાજુ થોડી છે ચરવા રોડ પર આ બ્રિજના પેલી સાઈડ.
ચલા બાજુ. બ્રિજના પેલી સાઈડ. મારે બી અહીંયા જ ટાઈમ વેટ કરે.
तो देखो इस तरीके से हमें स्लीव्स को अटैच करना है। जो हमारा सेंटर आएगा वो हमारा सेंटर में ही आना चाहिए और ये हमारी जो प्लेट्स है ना वो दोनों सेम आनी चाहिए। यहाँ पे जितनी प्लेट्स लगाई है उतनी हमारी यहाँ पे भी आनी चाहिए। अब हम यहाँ पे डबल सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे हमने डबल सिलाई लगा के कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको सीधा करेंगे तो देखो ये इस तरीके का रहेगा। यहाँ से हमारा ऊपर की साइड आएगा और ये ऐसे रहेगा। अब हमें इसकी फिटिंग ही बाकी है ना, तो हम, हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। तो ब्लाउज को हम उल्टा रख लेंगे, फिर यहाँ से हम स्टिच लगा लेंगे। एक स्टिच आपको यहाँ पे लगा लेनी है, फिर फिटिंग की मार्किंग करके सिलाई लगानी है। रेशमा बनी गई उसे रुक जे। तो देखो यहाँ पे ना मैंने इस साइड भी और इस साइड भी दोनों साइड पे स्टिच लगा के कंप्लीट कर लिया। अब हम फिटिंग की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे हमने टू टू इंच का गैप रखा था ना, तो आप यहाँ से दो इंच का गैप रख के स्टिच लगा सकते हो, ओके। नहीं तो फिर आप डायरेक्ट। अब हम फिटिंग की मार्किंग करेंगे। तो चेस्ट हमारी कितने इंच की थी? 34 इंच की हमारी चेस्ट थी ना, तो 34 इंच को हम हाफ कर लेंगे। 34 का हम हाफ करेंगे तो हमें कितना इंच मिलेगा? 17 इंच मिलेगा। तो यहाँ पे हम 17 इंच जहाँ पे आएगा वहाँ पे हम एक मार्क कर लेंगे। आपको यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखनी है कि दोनों साइड पे हमारा जो गैप रहेगा वो सेम आना चाहिए। यहाँ पे हमने 17 इंच पे मार्क कर लिया, इस साइड भी हम 17 इंच पे मार्क कर लेंगे। अब सेम तरीके से हम मोरी का भी करेंगे। मोरी हमारी कितने इंच की थी? 13.5 इंच की मोरी थी। उसको हम हाफ करेंगे तो हमें कितना मिले था? 6.75 इंच। तो यहाँ से हम इस तरीके से इसको रखेंगे। 6.75 इंच जहाँ पे भी आएगा हमारा वहाँ पे हम एक मार्क कर लेंगे। 6.75 इंच यहाँ पे आएगा, हमने यहाँ पे मार्क कर लिया। अब ये जो हमारे पॉइंट्स है इसको हम यहाँ पे इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पे मैं आपको समझा रही हूँ ना, तो आपको यहाँ पे भी सेम तरीके से ही कर लेना है। अब हम यहाँ पे कमर की मार्किंग करेंगे। कमर हमारी कितने इंच की थी? तो वेस्ट हमारी 29.5 इंच की थी। तो 29.5 इंच को हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे तो हमारा कितना इंच आएगा? तो 14.75 इंच। तो हम यहाँ पे 14.75 इंच पे मार्क कर लेंगे। यहाँ पे गैप जो आ रहा है ना वही यहाँ पे भी आना चाहिए। 14.75 इंच पे मैंने मार्क कर लिया।
अब इस पॉइंट को हमें चेस्ट लाइन तक इस तरीके से ड्रॉ कर लेना है, दोनों साइड पे सेम करना है। फिर हम यहाँ पे स्टिच लगा लेंगे। फिटिंग पे आपको डबल सिलाई लगानी है, फिर हाफ हाफ इंच का गैप रख के दो तीन सिलाई लगानी है ताकि हम जब जब हम ब्लाउज टाइट हो जाए तो हम ओपन कर सके। तो पहले हम दोनों साइड पे यहाँ पे स्टिच लगा लेंगे। तो देखो ऐसे हमारी ब्लाउज बनके पूरी कंप्लीट हो चुकी है। हमने यहाँ पे पफ स्लीव्स बनाई है और नेक भी देखो हमने इतना ज्यादा ब्रॉड रखा है, शोल्डर हमने इतना सा रखा है, फिर भी हमारा शोल्डर डाउन भी नहीं होगा, नेक पे भी हमें एक भी क्रीज नहीं मिलेगी और वेस्ट भी आप देख सकते हो, वेस्ट में भी हमें एक भी क्रीज नहीं मिलेगी। और आर्म होल भी देखो एकदम परफेक्ट रहेगा, बॉडी के हिसाब से हमारी ब्लाउज एकदम परफेक्ट फिटिंग आ जाएगी। अब हम बैक साइड से, तो बैक साइड से देखो हमने नेक इतना ब्रॉड रखा है और बैक साइड का जो बेल्ट है वो भी हमने इतना कम रखा है। इस तरीके का हमने यहाँ पे लटकन ऐड किया है। अब देखो यहाँ पे हम ना डोरी को ऐसे ओपन रखेंगे ना तो फिर भी हमारा यहाँ पे शोल्डर लूज नहीं होगा, वो तो बॉडी के हिसाब से एकदम परफेक्ट फिटिंग आ ही जाएगा। तो यहाँ पे हमारी ब्लाउज बनके पूरी कंप्लीट हो चुकी है। आपको ब्लाउज की फिटिंग कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। And thank you so much for watching this video. Video अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को like, comment, share and channel को प्लीज सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.